नमस्कार। लाइफ में एक बात याद रखना, जीवन में आपकी परिस्थिति कितनी भी प्रतिकूल क्यों न हो, आपने लाइफ में कोई लक्ष्य लिया है, आपने कोई टारगेट लिया है, आपकी राह में हजार मुश्किलें आए, लेकिन अपने लक्ष्य को कभी अधूरा मत छोड़ना। हजारों लोग जीवन में टारगेट लेते हैं, लेकिन पूरे कितना करते हैं? सिर्फ 10 या 20% लोग। और उनमें पूरे करने वाले कौन होते हैं? जो अपने लक्ष्य के प्रति डेडिकेट होते हैं और जान लगा के करते हैं। भगवान श्री गणेश की एक छोटी सी कहानी आपको बताएगी कि अगर आप कोई भी लक्ष्य लो ना, तो उस लक्ष्य को बिना पूरे किए हुए रुकना नहीं। चाहे आपकी राह में हजार मुश्किलें आए, चाहे आपकी परिस्थिति, आपकी कंडीशन कितनी ही बैड क्यों ना हो, आपको अपना लक्ष्य, आपको अपना टारगेट किसी भी सूरत में पूरा करना है। भगवान श्री गणेश की एक कहानी यही हमें शिक्षा देती कि जीवन में कैसे आगे बढ़ना है और कैसे मुश्किलों को दूर करना है, कैसे आपको अपना टारगेट अचीव करना है। वो कहानी क्या है ये देखिए। एक बार महर्षि वेद व्यास महाभारत की रचना करने जा रहे थे, महाभारत को लिखने जा रहे थे। महाभारत बहुत बड़ा ग्रंथ था। वेद व्यास ने सोचा कि यार कि इतने बड़े ग्रंथ को मैं अकेला नहीं लिख सकता हूं, इसके लिए मुझे किसी एक बुद्धिमान व्यक्ति की जरूरत पड़ेगी। तो महर्षि वेद व्यास के दिमाग में सिर्फ एक ही व्यक्ति का ख्याल आता है, वो है श्री गणेश। उनको पता था कि श्री गणेश बुद्धि के देवता माने जाते हैं और श्री गणेश ही ये कार्य कर सकते हैं। तो वो भगवान श्री गणेश के पास में जाते हैं और उनको कहते हैं कि प्रभु, मैं महाभारत की रचना करने जा रहा हूं, महाभारत को लिखने जा रहा हूं, लेकिन मुझे आपकी सहायता की जरूरत पड़ेगी। मैं श्लोक बोलता जाऊंगा और आप महाभारत को लिखते लिखते जाना। श्री गणेश तैयार हो जाते हैं, लेकिन वो वेद व्यास के सामने एक शर्त रखते हैं। हे गुरुवर, मैं महाभारत लिख तो लूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। वेद व्यास कहते हैं कि क्या शर्त है? वो कहते हैं कि मैं आप श्लोक बोलते जाना, लेकिन जब तक खत्म न हो महाभारत तब तक बीच में रुकना मत। अगर आप बीच में रुक गए तो मैं ये महाभारत नहीं लिखूंगा, मैं वहीं की वहीं स्टॉप हो जाऊंगा। वेद व्यास उस शर्त को मान लेते हैं और वेद व्यास और श्री गणेश उस महाभारत को लिखना शुरू करते हैं।
कहते हैं कि अनव्रत महर्षि वेदव्यास श्लोक बोलते जाते बोलते जाते और श्री गणेश उन श्लोकों को लिखते जाते लिखते जाते बिना रुके। कहते हैं कि एक बार लिखते लिखते श्री गणेश की कलम टूट जाती, लेकिन फिर भी वो नहीं रुकते हैं, लिखते रहते रहे। तुरंत जैसे कलम टूटती है तुरंत अपना एक दांत तोड़कर और उस स्याही में डुबोकर तुरंत लिखने लग जाते हैं वापस। इस प्रकार लिखते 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 तीन साल तक रेगुलर वो महाभारत के श्लोक लिखे जाते और तीन साल बाद वो महाभारत पूरी होती है। जब वो लिखने के बीच में कलम टूट जाती है और श्री गणेश अपना एक दांत तोड़कर लिखना शुरू करते हैं ना, वहीं से उस भगवान श्री गणेश का नाम पड़ता है एक दंत। तभी भगवान श्री गणेश को एक दंत कहा जाता है। तो भगवान श्री गणेश की इस कहानी से भगवान श्री गणेश हमें यह शिक्षा देते हैं कि जीवन में आप किसी राह पे चल रहे हो, किसी लक्ष्य पे चल रहे हो, कितनी मुश्किल आए लेकिन रुकना मत। जब तक आपका लक्ष्य पूरा ना हो, जब तक आपका टारगेट अचीव ना हो, रुकना मत। चाहे आपको कुछ भी करना पड़े, चाहे आपको किसी भी परिस्थिति में गुजरना पड़े। भगवान श्री गणेश चाहते थे तो वो कलम टूट गई तो वो कलम दूसरी तैयार कर सकते थे, वो जाके दूसरी कलम ला सकते थे, लेकिन नहीं, उन्होंने कमिटमेंट किया था कि मुझे बिना रुके ये चीज पूरी करनी तो करनी है। उन्होंने अपना एक दांत तोड़ दिया और उसको कलम बना दिया। तो इनसे अपन क्या सीख ले सकते हैं? भगवान श्री गणेश हमें क्या कहते हैं इसके द्वारा कि जीवन में आप कोई भी लक्ष्य लो, कोई भी टारगेट लो, तो बिना रुके उसे पूरा करना होगा आपको। तभी आप जीवन में कोई लक्ष्य पा पाओगे, तभी आप जीवन में कुछ कर पाओगे। वरना आप इस छोटी मोटी बाधाओं से अगर आप रुक गए, अगर आप थक हार गए और आपने देखा यार नहीं यार ये नहीं हो रहा, ये मुश्किल आ रही है, उससे आप हार गए, तो आप जीवन में कभी भी कुछ भी नहीं कर पाओगे। हजारों मुश्किलें आएगी अपने जीवन में, हजारों आपको डिफिकल्टी सामना करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी आपको अपना लक्ष्य पूरा करना होगा और आपको आगे बढ़ना होगा।